नमस्कार स्टूडेंट, फिर से स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल subhansh classes में। हम आपके लिए लेकर आए यूपी बोर्ड अर्धवार्षिक परीक्षा पेपर कक्षा बारहवीं विषय आपका अर्थशास्त्र। अर्थशास्त्र के पेपर का फुल सॉल्यूशन बताएंगे। आपका पेपर कोड होने वाला है एस टी एस ओ। समय होने वाला है तीन घंटे का, तो वीडियो को पूरा देखिएगा, आपके सारे क्वेश्चनों के आंसर मिलेंगे। यदि आपने अभी तक बाकी सभी विषयों के आंसर नहीं देखे हो तो हमारे चैनल पर आकर देख लीजिए। तो पहला बहुविकल्पी क्वेश्चन है, दुर्लभ साधनों के प्रयोग होते हैं, कैसे होते हैं? वैकल्पिक, सीमित, निश्चित, शून्य। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? वैकल्पिक। तुष्टि गुण होता है वस्तुगत, सापेक्ष, निरपेक्ष, मूर्त। तो कैसा होता है? वस्तुगत होता है। इसके बाद <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन है, विलासिता की वस्तुओं की मांग की कीमत लोच होती है, कैसी होती है? इकाई से अधिक, इकाई से कम, शून्य, अनंत। कैसी होती है? इकाई से अधिक। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, निम्नलिखित में असंगत है, चाय तथा कॉफी, चावल तथा दाल, टायर, ट्यूब, पेन तथा पेंसिल। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? चाय और कॉफी। तो ऑप्शन ए आ बिल्कुल सही हो जाएगा, चाय और कॉफी। इसके बाद पांचवा क्वेश्चन है, अल्पकाल के उत्पादन में कितने साधन स्थिर होते हैं? अल्पकाल के उत्पादन में कितने साधन स्थिर होते हैं? कोई नहीं, सभी, कम से कम एक, अनिश्चित। तो क्या होता है? कम से कम एक। इसके बाद नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से एक टिकाऊ उपभोक्ता वस्तु नहीं है। फ्रिज, तौलिया, मेज, भोजन। क्या नहीं है? भोजन। इसके बाद नेक्स्ट है, भारत में सौ रुपए के नोट का निर्गत कौन करता है? भारतीय स्टेट बैंक, केंद्र सरकार, भारतीय रिजर्व बैंक, इनमें से कोई नहीं। तो कौन करता है? सौ नंबर सही हो जाएगा, भारतीय रिजर्व बैंक। क्वेश्चन नंबर आठ है, कुल उत्पादन बढ़ने पर उत्पादन की परिवर्तनशीलता घटती है, बढ़ती है, पहले बढ़ती है फिर घटती है, अपरिवर्तित रहती है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? बढ़ती है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, समान कीमत किस बाजार की विशेषता है? एकाधिकार, आदर्श प्रतिस्पर्धा, एकाधिकार प्रतियोगिता, इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? एकाधिकार प्रतियोगिता। इसके बाद नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से पूंजीगत वस्तुओं में सम्मिलित किया जाता है टेलीफोन सेट, स्टील की चादर, चाय पत्ती, उपकरण।
तो क्या टेलीफोन सेट। इसके बाद नेक्स्ट है, तीन तीन नंबर के अति लघुत्तरीय प्रश्न है। तो पहले प्रश्न देख लेते हैं, फिर सभी प्रश्नों के आंसर दे देंगे। पहला प्रश्न है, अर्थशास्त्र में बाजार की परिभाषा दीजिए, सीमांत तुष्टि गुण का अर्थ स्पष्ट कीजिए, मांग की लोच क्या है, वस्तु विनिमय प्रणाली को समझाइए, बढ़ते प्रतिफल के नियम की व्याख्या कीजिए, अवसर लागत से आप क्या समझते हैं, औसत लागत का सूत्र लिखिए, स्टॉक से आप क्या समझते हैं। इसके बाद छह छह नंबर एक प्रश्न है, समष्टि अर्थशास्त्र के अर्थ को स्पष्ट करते हुए परिभाषित कीजिए, क्षेत्र के आधार पर बाजार का वर्गीकरण कीजिए, औसत आय तथा सीमांत आय की स्थिति को समझाइए, मांग की लोच को प्रभावित करने वाले कारकों को लिखिए, उदासीनता वक्र की सहायता से उपभोक्ता के संतुलन की स्थिति को समझाइए, उत्पादन, सीमांत उत्पादन, औसत उत्पादन को समझाइए। इसके बाद है तीन क्वेश्चन दस दस नंबर के हैं, चार क्वेश्चन नहीं, चार में से एक करना, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस। पहला क्वेश्चन है, उत्पत्ति ह्रास नियम की रेखा चित्र की सहायता से स्पष्ट व्याख्या कीजिए। दूसरा है, कुल राजस्व, सीमांत राजस्व और औसत राजस्व को परिभाषित कीजिए। राष्ट्रीय आय की विभिन्न संकल्पनाओं का वर्णन कीजिए। केंद्र बैंक की साख नियंत्रण विधियों की व्याख्या कीजिए। ये थे आपके पूरे प्रश्न। अब देख लेते हैं सभी प्रश्नों के आंसर। यदि आपका कोई भी ऑप्शनल क्वेश्चन छूट गया हो तो एक बार फिर से देख लीजिए। दुर्लभ संसाधनों के स्रोत हैं तो कैसे हैं, वैकल्पिक है। नेक्स्ट क्वेश्चन था, तुष्टि गुण है तो क्या वस्तुगत है। विलास की वस्तुओं की मांग की कीमत लोच होती है, इकाई से अधिक होती है। निम्नलिखित में असंगत है, चाय तथा कॉफ़ी। अल्पकाल के उत्पादन में कितने साधन स्थिर होते हैं, कम से कम एक। निम्नलिखित में टिकाऊ उपभोक्ता वस्तु नहीं है, भोजन। सौ रुपए के नोट को कौन निर्गत करता है, तो कौन निर्गत करता है, भारतीय रिजर्व बैंक करती है। कुल उत्पादन बढ़ाने पर उत्पादन की परिवर्तनशीलता बढ़ बढ़ती जाती है। समान कीमत किस बाजार की विशेषता है, ये हो जाएगा एकाधिकार प्रतियोगिता। निम्नलिखित में से किसी पूंजीगत वस्तु सम्मिलित नहीं किया जा सकता है, तो किस किसको सम्मिलित नहीं किया किया जा सकता है, तो टेलीफोन सेट को। इसके बाद अति लघु उत्तरीय प्रश्न है। पहला प्रश्न है हमारा गेरमा, अर्थशास्त्र में बाजार की परिभाषा दीजिए। अर्थशास्त्र में बाजार से अभिप्राय किसी दिए गए क्षेत्र में उस प्रबंध से है जिसके द्वारा वस्तुओं के क्रय विक्रय के लिए क्रेता और विक्रेता प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से संपर्क में आते। एकाधिकार तथा पूर्ण प्रतियोगिता बाजार की संरचना के दो चरम होते हैं।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीमांत तुष्टि का अर्थ स्पष्ट कीजिए। सीमांत उपयोगिता वह अतिरिक्त संतुष्टि है जो एक उपभोक्ता को एक अच्छी या सेवा की एक इकाई होने से मिलती है। सीमांत उपयोगिता की अवधारणा का उपयोग अर्थशास्त्रियों द्वारा यह निश्चित करने के लिए किया जाता है कि उपभोक्ता कितनी वस्तु खरीदने के इच्छुक हैं। क्वेश्चन नंबर तेरहवां है, मांग की लोच क्या है? वस्तु की आय लोच को वस्तु की मांग की गई मात्रा की आय में हुए परिवर्तन के कारण अनुक्रियाशीलता को मांग की आय लोच कहते हैं। वस्तुतः आय लोच वस्तु की मात्रा और कीमत में परिवर्तन की अनुक्रियाशीलता मान क्रेता की आय में दस प्रतिशत वृद्धि होने पर उसकी मांग, वस्तु की मांग में बीस प्रतिशत वृद्धि हो जाती है। क्वेश्चन नंबर चौदहवां है, वस्तु विनिमय प्रणाली क्या है? जब किसी एक वस्तु के बदले दूसरी वस्तु का लेन या then लेना देना होता है वह वस्तु विनिमय कहलाते हैं। जैसे एक गाय लेकर दस बकरियाँ देना। इस पद्धति में विनिमय की सार्वजनिक इकाई अर्थात मुद्रा रुपए पैसे का इस्तेमाल नहीं किया जाता है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, पंद्रहवा क्वेश्चन है, बढ़ते प्रतिबल के नियम की व्याख्या कीजिए। पैमाने में बढ़ते प्रतिबल का मुख्य कारण विशिष्टीकरण है। जब श्रम के विभाजन के कारण श्रमिकों को उनकी योग्यता के अनुसार कार्य दिए जाते हैं, उनकी उत्पादकता बढ़ती है, साथ में लागत घटती है। अवसर लागत से आप क्या समझते हैं? एक वस्तु की अवसर लागत किसी दूसरी वस्तु की मा, वह मात्रा है जिसे पहली वस्तु का उत्पादन करने के लिए छोड़ना पड़ता है। जैसे दिए हुए संसाधनों की सहायता से या तो हम पाँच मिलियन पाउंड मक्खन का उत्पादन कर सकते हैं अथवा पाँच हज़ार बंदूकों का उत्पादन कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्रहवां है, औसत लागत का सूत्र। औसत लागत बराबर होता है कुल लागत बटे कुल उत्पादन। स्टॉक से आप क्या समझते हैं? स्टॉक जिसे इक्विटी के नाम से भी जाना जाता है, एक सिक्योरिटी जो किसी कंपनी के एक अंश के स्वामित्व का प्रतिनिधित्व करती है। यह स्टॉक के मालिक को कंपनी के एसेट और जितना स्टॉक उसके पास है उसके लाभ के बराबर के अनुपात का अधिकार देता है। स्टॉक की यूनिट को शेयर कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, समष्टि अर्थशास्त्र के अर्थ को स्पष्ट करते हुए परिभाषित कीजिए। समष्टि अर्थशास्त्र संपूर्ण अर्थव्यवस्था की क्रियाशीलता से संबंधित है, जिसमें वस्तुओं एवं सेवाओं का उत्पादन किसी समय अवधि में उसकी वृद्धि दर, साधनों के रोजगार का स्तर, बचत तथा विनियोग आदि का निर्धारण एवं किसी समय अवधि में परिवर्तन का अध्ययन किया जाता है। समष्टि अर्थशास्त्र का महत्व। समष्टि अर्थशास्त्र विश्लेषण की सहायता से पूर्ण रोजगार, व्यापार चक्र आदि जटिल समस्याओं का अध्ययन होता है। आर्थिक नीतियों के निर्माण में सहायक सरकार का प्रमुख कार्य कुल रोजगार, कुल आय, सामान्य कीमत स्तर, व्यापार के सामान्य स्तर आदि पर नियंत्रण करना होता है। आय तथा रोजगार के सिद्धांत। समष्टि अर्थशास्त्र में राष्ट्रीय आय तथा कुल रोजगार विश्लेषण का मुख्य केंद्र बिंदु रहता है, इसलिए इसे आय व रोजगार का सिद्धांत भी कहते हैं। सामूहिक हितों पर बल, इसके सामूहिक हितों पर बल दिया जाता है। क्षेत्र के आधार पर बाजारों का वर्गीकृत कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा बीसवां क्वेश्चन है, क्षेत्र के आधार पर बाजारों का वर्गीकरण। तो बाजार का अर्थ होता है बोलचाल की आम भाषा में हम यह कह सकते हैं कि बाजार का आशय किसी ऐसे स्थान पर जहां किसी वस्तु या वस्तु के क्रेता विक्रेता इकट्ठा होते हैं तथा वस्तु को खरीदते बेचते हैं। परंतु अर्थशास्त्र में बाजार शब्द का अर्थ इससे अलग है। अर्थशास्त्र के अंतर्गत बाजार शब्द का आशय उस संपूर्ण क्षेत्र से है जहां तक किसी वस्तु के क्रेता व विक्रेता फैले होते हैं तथा उनमें वस्तुओं को खरीदने और बेचने की स्वतंत्र प्रतियोगिता होती है, जिसके कारण वस्तु के मूल्य में एक रूपता की प्रवृत्ति पाई जाती है, उसे बाजार कहते हैं। अर्थशास्त्र में बाजार का वर्गीकरण निम्नलिखित वर्गीकरण क्षेत्र की दृष्टि से, समय की दृष्टि से, कार्यों की दृष्टि से, प्रतियोगिता की दृष्टि से, वैधानिकता की दृष्टि से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इक्कीसवां क्वेश्चन है, औसत आय सीमांत आय की स्थिति बताइए। सीमांत आय किसी राजस्व और परिवर्तनीय लागत के बीच के अंतर को संदर्भित करती है। उदाहरण के लिए यदि आपकी कंपनी एक लाख मूल्य उत्पादन उत्पाद बेचती है और उसकी परिवर्तनीय लागत चालीस हजार है तो उसकी सीमांत आय कितनी होगी? साठ हजार। औसत आय अनौपचारिक बोलचाल में प्रति व्यक्ति आय को औसत आय भी कहा जाता है। और आमतौर पर अगर एक राष्ट्र की औसत आय किसी दूसरे राष्ट्र से अधिक हो तो पहला राष्ट्र दूसरे से अधिक समृद्ध और संपन्न माना जाता है। क्वेश्चन नंबर बाईस में मांग की लोच को प्रभावित करने वाले कारक। तो मांग की लोच को प्रभावित करने वाले कारक निम्नलिखित हैं। वस्तु की प्रकृति, स्थापन्न वस्तुओं की उपलब्धता, वस्तु के अनेक प्रयोग, ऐसी वस्तु जिसका प्रयोग वस्तु के उपभोग को भविष्य में स्थगित करने की संभावना, उपभोक्ता की आर्थिक स्थिति, वस्तु का व्यय, संयुक्त मांग। इसके बाद क्वेश्चन नंबर तेईसवां है, तेईसवां क्वेश्चन आपको खुद करना है। इसके बाद चौबीसवां क्वेश्चन है, उत्पाद, कुल उत्पाद, सीमांत उत्पाद, औसत उत्पाद को समझाइए। कुल उत्पाद, कुल उत्पाद से अभिप्राय किसी वस्तु के उस कुल उत्पादन से है जो एक आगत जैसे श्रम के रोजगार के एक निश्चित स्तर द्वारा प्राप्त होता है, जबकि अन्य आगतों की मात्रा अपरिवर्तित रहती है। कुल उत्पाद को श्रम की इकाइयों को बढ़ाने और घटाने से बढ़ाया और घटाया जा सकता है। औसत उत्पाद भारतीय मूल्यानुपात सूचकांक में भारों का निर्धारण आधार वर्ष के कुल व्यय में उन पर किए गए व्यय के अनुपात अथवा प्रतिशत द्वारा किया जा सकता है। वह वर्तमान अवधि के लिए भी हो सकता है जो प्रयोग किए गए सूत्र पर निर्भर करता है। अनिवार्यता ये कुल व्यय के विभिन्न वस्तुओं पर किए गए व्यय के मूल्यांश होते हैं। सीमांत उत्पादन संभावना से अभिप्राय उस वक्र से है जो दो वस्तुओं के उन संयोगियों को दर्शाती है जिनकी उत्पादन अर्थव्यवस्था के संसाधनों का पूर्ण रूप से उपयोग करने पर किया जाता है। यह एक वस्तु की एक अतिरिक्त इकाई प्राप्त करने की अवसर लागत है। उदाहरण के लिए एक किसान के पास 50 एकड़ कृषि योग्य भूमि है। क्वेश्चन नंबर पच्चीसवां है, इसे आपको करना है। कुछ क्वेश्चन नंबर छब्बीसवां देख लीजिए, कुल राजस्व, सीमांत राजस्व और औसत राजस्व। कुल राजस्व एक व्यवसाय द्वारा अर्जित धन की कुल राशि, उत्पादों और सेवाओं की कीमतों के से गुणों की गुणा की गई बिक्री का प्रतिनिधित्व करता है। सीमांत राजस्व किसी उत्पाद या सेवा की एक अतिरिक्त इकाई को बेचकर प्राप्त राजस्व में वृद्धि दर्शाता है। औसत बेची गई उत्पाद की प्रति इकाई उत्पन्न राजस्व यह एक फर्म के लाभ के निर्धारण में एक भूमिका निभाता है। प्रति यूनिट लाभ औसत राजस्व माइनस औसत कुल लागत। एक फर्म आमतौर पर उत्पादन की मात्रा का उत्पादन करना चाहता है जो लाभ को अधिकतम करता है। यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को हमारे सब्सक्राइब कर लीजिए। बचे हुए क्वेश्चनों के आंसर पाना चाहते हो तो आपको गूगल पर जाना होगा और वहाँ पर लिखना होगा subhansh classes. गूगल पर जाइए, वहाँ पर लिखिए subhansh classes dot com. Google पर जाएंगे, वहाँ पर लिखेंगे subhansh classes डॉट कॉम, तो वहाँ पर मिल जाएगी हमारी गूगल वेबसाइट, जहाँ से आप इसका फुल pdf solution download कर सकते हैं। यदि आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम ग्रुप को नहीं ज्वाइन किया हो तो हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा। अपने टेलीग्राम पर सर्च करिएगा subhansh classes. जैसे आप टेलीग्राम पर सर्च करेंगे subhansh classes तो वहाँ पर हमारा टेलीग्राम ग्रुप मिल जाएगा, जहाँ से आप इसे फुल pdf solution download कर सकते हैं।
मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।